नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। आप सभी लोगों के समक्ष में उत्तराखंड के अंतर्गत जो शिक्षा विभाग में कुछ महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन जारी किए गए हैं वो शेयर करूंगा। सर्वप्रथम आपको जानकारी के लिए बता दूं, अंशकालिक आधार पर संविदा शिक्षकों की नियुक्ति हेतु नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया। इसमें कौन-कौन से पद रखे गए हैं पहले वो जानकारी दे दूं। स्नातकोत्तर शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, राजनीतिक शास्त्र के पद हैं। प्रशिक्षित स्नातक हिंदी शिक्षक के लिए भी पद इसमें जारी किए गए हैं, अंग्रेजी एवं संस्कृत के लिए। कंप्यूटर अनुदेशक के पद हैं, खेलकूद प्रशिक्षक, योग अनुदेशक, परामर्शदाता, नर्स व संगीत अनुदेशक के पद जारी किए गए हैं। जानकारी के लिए आपको बता दूं, शैक्षणिक सत्र 2023-2024 हेतु अंशकालिक आधार पर संविदा शिक्षकों का पैनल तैयार करने हेतु योग्य व इच्छुक अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रपत्रों में निम्नलिखित विषयों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन पत्र आपको विद्यालय की official website H T T P S Dehradun O L F dot K V S dot A C dot in से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थी पूर्ण रूप से भरे हुए आवेदन पत्र स्कैन करके विद्यालय की mail I D K V O L F contractual twenty twenty two at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं। विद्यालय में ईमेल से प्राप्त आवेदन होने की अंतिम तिथि 10 फरवरी 2023 है। अभ्यर्थी ध्यान दें कि डाक अथवा किसी अन्य माध्यम से आवेदन पत्र विद्यालय में प्राप्त नहीं किए जाएंगे। प्राप्त आवेदन पत्रों के आधार पर साक्षात्कार के लिए छंटनी किए गए योग्य अभ्यर्थियों की जो सूची है, साक्षात्कार तिथि व समय सहित 17 फरवरी 2023 को विद्यालय official website Dehradun O L F dot K V S dot A C dot in पर डिस्प्ले की जाएगी। अभ्यर्थी से तदनुसार साक्षात्कार हेतु उपस्थित होने की अपेक्षा की जाती है। साक्षात्कार में सफल अभ्यर्थियों को रिक्त पद अथवा अवकाश आधारित रिक्त पद पर आवश्यकता अनुसार नियुक्ति दी जाएगी, जो पूर्णतः केंद्रीय विद्यालय संगठन के नियमानुसार संविदा आधारित व्यवस्था है तथा किसी भी परिस्थिति में किसी भी अभ्यर्थी को केंद्रीय विद्यालय संगठन में नियमित नियुक्ति देने अपना हेतु दावेदार वो प्रस्तुत नहीं कर सकता है। विस्तृत जानकारी के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप व विवरण संबंधित जानकारी आपको विद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। रिक्रूटमेंट रूल में तो केंद्रीय संगठन विद्यालय की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आप टर्म्स एंड कंडीशन भी चेकआउट कर सकते हैं केवीएस शिक्षक के लिए। पद एवं विषय की अगर मैं बात करूं तो स्नातकोत्तर शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, राजनीतिक शास्त्र के पद हैं। इसके लिए अनिवार्य योग्यता बताई गई है, अगर आपने मान्यता प्राप्त संस्थान से विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में स्नातकोत्तर स्तर पर न्यूनतम 50% अंक एवं बीएड डिग्री है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं स्नातकोत्तर शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी, राजनीतिक शास्त्र। इसी तरीके से आपका प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक हिंदी, अंग्रेजी एवं संस्कृत के पद जारी किए गए हैं। इसके लिए अगर बताया गया है संबंधित विषय में अगर आप ग्रेजुएट हैं और न्यूनतम 50% अंक हैं एवं बीएड डिग्री है, C TET and TET qualified हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। कंप्यूटर अनुदेशक के लिए बताया गया है B C A, B E, B tech computer विज्ञान में, एम टेक कंप्यूटर विज्ञान में, एम एम सी ए हो गया आपका, एम एस सी कंप्यूटर विज्ञान हो गया, एम एस सी या एम ए के साथ अगर आपने P G D C A या फिर एम एस सी या फिर एम ए के साथ D O E A C C A level का कोर्स करा है, देन आप इसके लिए एलिजिबल हैं। खेलकूद प्रशिक्षक के लिए विश्वविद्यालय की डिग्री के साथ संबंधित क्षेत्रों में मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। योग अनुदेशक की अगर मैं बात करूं तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में अगर आपने स्नातक उपाधि या फिर समकक्ष या फिर मान्यता प्राप्त संस्थान में योग में एक वर्षीय प्रशिक्षण लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। वांछित योग्यता कंप्यूटर का कार्य साधक ज्ञान होना चाहिए। परामर्शदाता की अगर मैं बात करूं, काउंसलर के लिए भी पद जारी किए गए हैं। बी ए बी एस सी आपका psychology from the recognise college और यूनिवर्सिटी विद सर्टिफिकेट और डिप्लोमा है काउंसलिंग में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर जानकारी दिया गया है। नर्स की बात करें, नर्स की भी पोस्ट जारी किए गए हैं। इसमें बताया गया मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर आपने नर्सिंग में डिप्लोमा या नर्सिंग कॉस नर्सिंग काउंसलिंग में पंजीकृत हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। म्यूजिक इंस्ट्रक्टर के लिए पोस्ट है senior secondary school certificate with 50% marks और इंटरमीडिएट विद 50% मार्क्स और its equivalent and bachelor degree in music और equivalent from the recognise university. And इसमें बताया गया है competence to teach through English and Hindi media. Next से बेसिक टर्म्स एंड कंडीशन की जानकारी दिया गया है, जो कि मैंने पहले ही आप सभी लोगों के साथ शेयर कर दी है। के वी एस केंद्रीय विद्यालय ओ एल एफ रायपुर देहरादून के अंतर्गत परफॉर्मा दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म का। जिन भी कैंडिडेट्स ने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है उत्तराखंड ओपन, तो ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पर अवेलेबल है। उसके बाद आपके पास declaration to be signed by the candidate, declaration form की जानकारी दिया गया है। तो आप इसके लिए अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप K V S O L F Raipur Dehradun के लिए इन पदों के लिए विषयवार आवेदन कर सकते हैं। अगला जो भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है आपका फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट FRI के अंतर्गत जारी किया गया है। Indian council of forestry research and education post office new forest Dehradun के अंतर्गत 19/1/2023 की डेट में ये आपका एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं। इसमें walk in interview for fellowship के लिए यहाँ पर जानकारी दिया गया, walk in interview for the position of project scientist, junior project fellow and field assistant as per the detail given below purely on temporary basis will be held 2 फरवरी 2023 9 बजे in the board room of FRI main building post office new forest forest research institute Dehradun. The interested and eligible candidate must bring the copy of biodata along with recent passport size photographs, self-attested copy of all educational certificate and relevant document for submission to the office of the group coordinator, research post office, New Forest, FRI Dehradun. No separate letter will be issued for attending the interview and no TA DA will be paid for the attending the interview. Candidate are requested to report for registration as per the interview date 2 फरवरी 2023 at 9 AM in the board room of FRI Dehradun.
इंटरव्यू आपका 2 फरवरी 2023 को हेल्ड होगा। यहाँ पर आपका जूनियर प्रोजेक्ट फेलो के लिए पोस्ट जारी किया गया। ड्यूरेशन आपका 5 मंथ रखा गया है। Study on demand and supply status of wood in the Uttarakhand funded by the Uttarakhand forest department. Essential qualification की अगर मैं बात करूँ, फर्स्ट क्लास है एमएससी इन फॉरेस्ट्री या एग्रो फॉरेस्ट्री में, environmental management and environmental science from the recognise university desirable mention किया गया है। 1 पोस्ट है 20,000 प्लस एच आर ए आपको इमोल्यूमेंट्स के तौर पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। नेक्स्ट आपका FIELD ASSISTANT हेड के लिए भी पद जारी किए गए। इंटरमीडिएट है अगर आपके पास साइंस में, डिजायरेबल रखा गया working experience in the field of survey of forestry. 2 post जारी किए गए हैं, 17,000 आपको इमोल्यूमेंट्स प्रोवाइड करवाया जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट आपका प्रोजेक्ट साइंटिस्ट के लिए है। इसमें अगर आपने पीएचडी करी हुई है फॉरेस्ट्री से तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, 56,000 आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा और इसमें प्लस एच आर इंक्लूड होगा, इसमें ऐड ऑन होगा। टेन्योर की बात करें तो tenure will be initially for 1 year और up to the project completion of period whichever is earlier and may be extended as per the I C F R E rule. यहाँ पर एज लिमिट की जानकारी दिया गया है। Upper age limit for project scientist is 35 year and J R F and J P F के लिए 28 ईयर रखा गया है as on 1 June 2022, which is relaxable up to 5 year for the candidate belonging to S C, S T, woman and physical handicap and O B C. General condition की जानकारी दिया गया है। Award of the fellowship is govern by the Indian Council of Forestry Research and Education Dehradun rules and don't guarantee subsequent employ in any institute under the council.
So by the way this video is sponsored by Rahul Rawat 2.0। जिन भी कैंडिडेट्स को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, हमारा अनदर चैनल Rahul Rawat 2.0 भी है, जहां पर आपको एजुकेशनल टाइप कंटेंट ही देखने को मिलेगा। इनफैक्ट जिन भी कैंडिडेट्स ने सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें, भाई को सपोर्ट करें and we love you all. Thank you.
आज की इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही। मिलते हैं जल्द आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।